तो जय माता की राधे राधे आप सभी को। आज माता रानी राधा कृष्णा तीनों जन का श्रृंगार आप सबको शेयर करने वाली हूँ। किस किस जुगाड़ से मैं इनका ज्वेलरी बनाती हूँ वो भी मैं आप सबको शेयर करूँगी। तो देखिए यहाँ पे इनका ये कपड़ा है ना जो मैंने सुखा के के लिए डाल दी थी धुल के, क्योंकि ये मैं सेकंड बार पहना रही हूँ। जब रिपीट करती हूँ ना तो कपड़ा उसी को वैसे उठा के रख देती हूँ, जब मुझे पहनाना रहता है तब धुलती हूँ। तो एक बार ये बर्थडे को ये कपड़ा पहने थे और यहाँ पर सबसे पहले मैंने माता रानी को स्नान करा के लेके आ गई हूँ अच्छे से। फिर अभी मैं गंगा जल डाल के इनको पोछ लूँगी। पोछने के बाद अभी इनका श्रृंगार चालू करूँगी। तो इनका घाघरा और ये सब कपड़ा मैं पहले पहना लेती हूँ, फिर आपको श्रृंगार दिखाती हूँ इनका। और ये इनका तो ज़्यादा जल्दी हो जाता है, मतलब सबसे जल्दी हो जाता है, ये फटाफट से तैयार हो जाती हैं। तो देखिए इनको मैंने ये जो तीन सेट वाला ये हार पहना दी हूँ और बाल लगा दी इनका, क्योंकि video मैं अकेले ही शूट कर रही हूँ। तो ये देखिए ये मंगलसूत्र है, उनका पहना दी हूँ सोने वाला जो है। और ये कान में मैंने लगा दी हूँ, एक हाथ से मैं मोबाइल पकड़ी हूँ, एक हाथ से बना रही हूँ। तो जो जो ज़रूरी है वही वही मैं आप सबको दिखाऊंगी। इस तरह से इनका श्रृंगार कर रही हूँ। ये बहुत सीधे सिंपल में फटाक से तैयार हो जाती है, खाली राधा कृष्णा का थोड़े नखरे रहते हैं उन लोग का। और यहाँ पे मैंने माता रानी को श्रृंगार कर दी हूँ, बहुत ही सुंदर लग रही है माता रानी। आप सबको कैसी लग रही है ज़रूर कमेंट में बताना। ये गोल्डन फेशियल की है, इसके लिए गोल्ड गोल्ड चमक रही है। तभी अपने स्थान पर आ गई है बैठने के लिए। अब मैं तैयार करूँगी, इनके बाद राधा रानी का नंबर आएगा, फिर उसके बाद कान्हा जी का नंबर आता है। तो सबसे पहले मैं माता जी को ही श्रृंगार करती हूँ। इनको भी मैंने गंगा जल डाल के पोंछ ली हूँ और इनको यहीं पे मैं थाली में नहला देती हूँ। इनका कुछ ऐसे नॉर्मल पानी से वो करना रहता है। तो ये वाला मैं सेट पहना रही हूँ इनको गले में, और उनका सोने वाला मंगलसूत्र कमर में ये जो मैं पहनाई हूँ ना, ये हार रहता है, हार को मैं पहनाती हूँ। तो जो जो मेरा जुगाड़ है मैं इसमें आप सबको बताने वाली हूँ क्या क्या जुगाड़ करती हूँ। हार और ये कमर बंद है, दोनों को मैं पकड़ के पिन से अटैच कर देती हूँ, जिससे कि हिले ना हार, ये सरके ना एक जगह फिक्स हो जाए। ये कड़ा जो है ना, ये बाली आती है, बाली को मैंने ले ली हूँ और इसको मतलब दबा दी हूँ। लोखन इसका बहुत कमज़ोर रहता है तो मोड़ेंगे तो फटाक से मुड़ जाती है। इस तरह से मैंने मैंने इनका कड़ा पहना दी, ये भी बहुत अच्छा लग रहा है। और उसके बाद क्योंकि इनके साइज़ का मिलता नहीं है, इनका बाल जो है मैं गीला कपड़ा करके इस तरह से पोंछ लेती हूँ, क्योंकि थोड़ा थोड़ा धूल मिट्टी जाता है, कंघी से झाड़ देती हूँ। जो नीचे छोटा बड़ा रहता है उसको मैं कभी कभी कट भी कर देती हूँ। कभी कभी क्या होता है ना, छोटा बड़ा हो जाता है। और ये जो मैं चिपकाती हूँ ज्वेलरी ना, ये गम आता है, ये मतलब नेचुरल रहता है, इससे रख के ऐसे बाल को पुश कर देंगे तो दब जाएगा। और इसी से ज्वेलरी भी चिपकाती हूँ। तो ये मार्केट में पूजा की दुकान में बहुत नॉर्मली मिल जाता है, जिसको नहीं पता होगा मैं उनके लिए बोल रही हूँ, बाकी लोगों को तो पता होगा। तो देखिए ये मैं कान पे जो लगाऊंगी उनको बाली पहनाऊंगी, उसमें भी इस तरह से लगा दूंगी। तो ये लगा के चिपका देंगे तो बहुत आराम से नॉर्मली टिका रहता है, जब तक आप निकालेंगे नहीं ना तब तक ये टिका रहता है। तो इस तरह से मैं इनका कान का पहना दी। इनका सुंदर सा मुखड़ा देख रही है, मुस्कुरा रही हैं क्योंकि इनका श्रृंगार हो रहा है और बहुत सुंदर लग रही है। तो अब मैं इनको दुपट्टा लगाने जा रही हूँ, सारा ज्वेलरी हो गया है। तो ये घूंघट में आके थोड़ा सा आप सबको दिखा रही हैं और बहुत ही सुंदर लग रही है इतने से में ही। अभी इनका मैं पिन लगा के दुपट्टा लगाऊंगी, बाकी तो ये बहुत सुंदर लग रही हैं। तो जैसे कि मैं इनका कमर बंद पहनाती हूँ ना, तो कमर बंद तो इनके साइज़ का मिलता नहीं है, मांग टीका नहीं मिलता है और हाथ का कड़ा, ये सब चीज़ें मुझे बहुत मुश्किल से मिलती है। तो मैं कमर बंद के लिए हार पहना देती हूँ और हाथ में भी कुछ ना कुछ इस तरह से जुगाड़ कर दी हूँ। जैसे कि आज मैंने बाली को फोल्ड करके बना दी हूँ और यहाँ पे मैंने पिन कमर में इनके अटैच कर दी हूँ, यहाँ से दबा दी हूँ। लेकिन पिन लगाने के टाइम आप ध्यान दें कि क्रॉस में ही पिन लगाए। ये है कान की बाली जो सेट का है, इसी का मैं मांग टीका बनाऊंगी। देखिए यहाँ पे इस तरह से रख के मैं इनका मांग टीका लगा दूँगी, पिन से लगा दूँगी। पिन लगाने के टाइम कभी भी ध्यान दें कि क्रॉस में पिन लगाए, हाथ लगाए रहे उनको चुभे ना। तो मैं कभी भी ये चीज़ का विशेष ध्यान देना चाहिए और इसको ध्यान दे के पिन लगाए। तो देखिए यहाँ पे मैंने जो टाचनी में लगाती हूँ ना, तो इसको मैंने इनकी माथे के ऊपर बिंदी है, यहाँ से मैंने लगा दी हूँ। इसके नीचे मैंने इनको ब्लू कलर की बिंदी लगा दी हूँ, अच्छी लग रहा है, बहुत सुंदर लग रहा है। माथा पट्टी के लिए मैं डायमंड वाला जो लेस आता है ये था मेरे पास, मैंने इसको कट करके इसके ऊपर रख के यहाँ से मैं दोनों साइड पिन से अटैच कर दूँ। तो देखिए कॉर्नर पे मैं देख रही हूँ ना आप लोगों, ये टाचनी लगाई हूँ और एक मैंने ऊपर लगा दी हूँ तो अटैच हो गया है। जो इनका टाचनी जहाँ से आया है ना, इसके ऊपर दुपट्टा जाएगा तो ये दिखेगा नहीं। मैं आपको एक आइडिया के लिए बता रही हूँ, अगर आप भी श्रृंगार करेंगे इस तरह से तो बहुत सुंदर लगे, क्योंकि इनके साइज़ की मांग टीका वगैरह मिलता नहीं है, तो ये बहुत ही सुंदर लग रही है सच के। आप सब भी इनका दर्शन करिए और बताइएगा ज़रूर कैसी लग रही है, मुझे तो बहुत सुंदर लग रही है। तो ये हो गई तैयार। अब आ गई उधर कान्हा जी खड़े, उनकी बारी। ये जा रही है वृंदावन, अब आएंगे कान्हा जी। तो इनको मैंने मंदिर में माता जी के बाजू में विश्राम करने के लिए बैठा दी हूँ। अभी कान्हा जी को ला के मैं इनका थोड़ा सा ज्वेलरी था वो निकाल दी। उसके बाद मैं इनको स्नान करा दी सादे पानी से, फिर थोड़ा सा गंगा जल डाल के अच्छे से पोंछ दी। इनके ऊपर पानी ना ऑब्जर्व नहीं करता है, फिसल जाता है, मकराना में है ना। तो इनका पैंट मैंने पहना दिया और ये इनका हाफ ब्लाउज है और इसके साथ में मैं बनाई थी। तो अभी इनके ऊपर मैं कमर काशनी पहनाऊंगी। तो ये मैं ना नेट में जो बनाई हूँ इसमें मैं अस्तर ले लगाई हूँ और दो भाग में कमर काशनी में कभी बनाती हूँ, ये सिंगल में है तो इसको पीछे से मैं आगे की तरफ बनाऊँगी जिससे पैंट दिखे। और पीछे से ऐसे उठा देंगे ना तो बहुत सुंदर लगता है। ऐसे भी टक करके आप कर सकते हैं श्रृंगार, बहुत सुंदर लगता है। देखिए मैं उठा के आपको दिखा रही हूँ, बहुत ही सुंदर लग रहे हैं इस तरह से भी करने पर। और ये कमर बंद है जो है ना, ये हार है, इसका मैं कमर बंद बना रही हूँ। तो मैं ज़्यादातर हार से ही कमर बना दी। ये हार मुझे ना इनका बहुत सुंदर लगता है तो यही मैं पहना दे रही हूँ। इसमें चार पांच ठो निकला है छोटे छोटे, तो मैं इसको ना आगे पीछे छोटा बड़ा करके इनका श्रृंगार कर दी हूँ। तो देखिए इस तरह से मैंने लटका दी हूँ, कोई इधर लटका दी, कोई इधर लटका दी हूँ। तो इसी तरह से एक ही में इनका पूरा हो गया। और एक छोटा सा गुलेबंद वाला बना दी, अपना नीचे सोने का चैन पहने हुए हैं जो अभी मैंने इनको बर्थडे को गिफ्ट में बनवाई थी। तो इस तरह से कान की बाली बना दी। और ये कंगन मैंने वृंदावन से मंगाई थी जब सामान, तो उसके साथ आया हुआ था। तो ये इनके पैर में पायल भी पहना दी, कंगन भी पहना दी हूँ। अभी मैं चाह रही हूँ कि फटाफट वाला श्रृंगार करूँ क्योंकि मुझे गांव जाना है, तो इसके लिए मैं इनका श्रृंगार डाल के जाऊँ। ये भी सच के तैयार हो गए हैं और अभी इनका पगड़ी बांधना बाकी है। ये जो मैंने देखो ये सब लगाती हूँ अंगूठी ना, ये रेडीमेड लाती हूँ, ये गम लगा के चिपका देती हूँ। उसका एक ही सेट मिल रहा था तो बाद में मैंने उसको निकाल के ग्रीन वाला लगा दी हूँ। अब लगा दूंगी वे बाल, वही गम लगा के मैं इनका चिपका दूंगी। अभी बाल के बाद इनका अधूरा श्रृंगार ये है कि पगड़ी बांधना, तो मैं भी इनका पगड़ी बांधती हूँ। कैमरा मैं हाथ से लेके शूट कर रही, इसके लिए थोड़ा थोड़ा आपको हिलता हुआ दिखता होगा, तो रख के मैं पगड़ी बांध के दिखाती हूँ। तो देखिए ये मैं कपड़े से बांधूंगी और ये गोल्डन वाला जो है ना ये लेस है, इससे मैंने ऊपर से लगा दी हूँ। ये लेस रहता है तो मैं गोल्डन में मैचिंग कर रहा था तो इसको मैंने लगा दी। और देखो टाचनी ऐसे टक्कर करके पगड़ी को बांधते हैं। अगर कभी बोलेंगे तो कमेंट आएगा तो मैं इनका स्पेशली पगड़ी बांध के एक video बना दूँगी। मुझे भी कोई ख़ास पगड़ी बांधनी नहीं आती है, पर बस इनका काम चल जाता है, मेरे को इतना आता है, बस यही मैं सोच के बांध देती हूँ। और इनके पैर में दो मैंने स्टोन वाली बिंदी बिंदी लगा दी हूँ अंगूठी के लिए। और ये पटका जो है ना, ये रेडीमेड है, इसके साथ का नहीं है, मैंने ये नहीं बनाई हूँ, ये पटका रेडीमेड है। इसके ऊपर बहुत अच्छा मैचिंग हो रहा था तो मैंने यही वाला यूज कर ली थी, नहीं बनाई थी। और ये इनका सुंदर सा मुखड़ा हो गया है, बहुत सुंदर लग रहा है। अब अपना बांसुरी लेके अब जाएंगे बांसुरी बजाने, अपनी गैया चराने, और बहुत ही सुंदर लग रहे हैं। इनकी पगड़ी में मैं चारों तरफ से पिन लगा दी। अब इनके पगड़ी में जब तक अटैचमेंट नहीं लगाएंगे ना तो इनका पगड़ी अधूरा। इसको भी मैंने पिन से यहाँ अटैच कर दी हूँ। अब जा रहे हैं राधा रानी के पास, तो अभी तीनों जन को मैं रख के आपको श्रृंगार दर्शन कराती हूँ। बहुत ही सुंदर सा इनका रूप लग रहा है। जब इनका मैं श्रृंगार करके रख देती हूँ तब मैंने इनको इनको इत्र लगा के मिरर दिखाती हूँ और उसके बाद नमक से मैं नज़र निकालती हूँ। छोटे मोटे जुगाड़ करके इनका श्रृंगार करना पड़ता है क्योंकि इतना छोटा इनका मुखड़ा है, 12 inch में है मेरे राधा कृष्णा, तो मांग टीका वगैरह नहीं मिलता है। तो माथा पट्टी कभी कभी मैं हार का बनाती हूँ। और अभी मैं इनको मिरर वगैरह दिखाने के बाद सबसे पहले मैं इनका नज़र निकालूंगी क्योंकि मेरा ही नज़र लग जाएगा इनको। और ऐसे लग रहा है कि जैसे कि स्वर्ग से उतरे हुए हैं भगवान जी, और बहुत सुंदर लग रहे हैं। अगर इससे रिलेटिव आप कुछ क्वेश्चन करना चाहते हैं या पूछना चाहते हैं तो मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और देखिए इस टाइम पे पौने तीन बज रहा गया है, 12 बजे से मैं श्रृंगार कर रही हूँ। तो video आपको थोड़ा भी पसंद आया होगा तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करें। जय माता की, राधे।